असलामलेकुम गाइस मेरा नाम साथ अरी है और फ्रीलांस पाकिस्तान के प्लाटफॉर्म में आप सब लोगों का वेल्किम है तो गाइस आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप लोगोंने जब गेस्ट पोस्टिंग करनी है या बैक लिंक्स बनाने तो आपने गेस पोस्टिंग के लिए वेबसाइट जो है वो किस तरीके से फाइंड करनी है ठीक है तो चले वीडियो को शुरू करते हैं ओके गाइस तो यहां पर जो हो मैंने कुछ मैट्रस लिखे में हैं और कुछ सर्च ऑपरेटर्स हैं जो कि आप यूज करते हो गेस्ट पोस्टिंग का घंके हैं तो आपने बेसिकली जा करना है कि यहां से इंको कॉपी करना है कौपी करना के बाद गूगल में आके इनको पेस्ट करनाゃ है और यह जो प्लस का साइन है इस से पहले जो है वो आपनें की व्र लिखना है अपनी नीच से रल्यूं जो भी आपका He creative की वरड अब तो अब जब हमने यहाँ पर वैक्यूम लिखाए तो आप यहाँ देख सकते हो कि हमारे पास जो है वह कुछ रिजल्स जो है वह आनल इस टार्ट हो गए है ठीक है अब यहाँ से हम से हम से कंड वाली को ओपन कर लेते हैं ठीक है तो आप यहाँ पर देखोगे कि इसका write for us का page जहां पर बना हुआ है ठीक है अब जब आप इस page को पढ़ोगे तो यहां पर इसने लिखा हुआ है के we welcome contributions और guest bloggers ठीक है कि आप जो है वो इनकी website के उपर लिख सकते हो और उसके नीचे इसने कुछ guidelines दी है कि articles आपका कितने words का होना चाहिए क्या क्या उसके अंदर जो है वो चीजों का आपने ख्याल रखना है ठीक है यह सारी guidelines जो है वो आपके लिए जरूरी है इनको understand करना because अगर तो आप खुद article लिख रहे हो तो फिर यह आपको खुद पढ़के इसकी base के उपर article लिखना पड़ेगा otherwise अगर आप अपने article को outsource करवा रहे हो तो आप यह वाला URL जो है आप अपने article writer को दो कि इन चीजों की base के उपर जो है वो आप article जो है वो लिख है ठीक है तो जो website 25 plus होंगी और उनके पस thousand plus traffic होगा उनको जो है वो आपने reach out करना है ठीक है आप क्या करो कि आप जो है एक जो है अपने पास excel sheet बना लो इस तरीके की जिसके अंतर जो है आप इनकी जो है वो यह details जहें आप लिखोगे सबसे पहले जो है आप लोग ने domain name लिखना है कि उ हो चेक कर सकते हो यहाँ पर आप देखो कि 29 इसका डी यह है और पी जो है वो 31 है ठीक है 29 और 31 अब traffic चेक करनी है traffic के लिए मैं actually refuse कर रहा हूँ आप scmres या कोई भी आगर आपके पस tool है आप वो use कर सकते हो यहाँ भी हम इसका URL डालेंगे तो यह जो है हम इसके उपर traffic बता यहाँ पर जो है हम अपनी excel sheet के अंदर इसकी traffic जो है वो यहाँ पर लिख लेंगे ठीक है उसके बात contact information है अगर तो यहाँ पर आपके पस email है कि यह उस website पे mention हुआ है तो आप यहाँ से इसका email यहाँ पर enter कर लो otherwise जो है वो आप इसका जो right for us का page है जहाँ पर इसका form है यहा contact form लगाया हुआ है ठीक है अब इस URL को जो है यहाँ पर add कर लो ठीक है और guidelines के अंदर भी जो है वो यही URL add कर लो अच्छा अब आपने अब आपने यह matrices जो है वो यहाँ पर no down क्यों करने है क्यों कि जब आप outreach कर रहे होगे तो let's suppose कि आप एक दिन के अंदर जो है वो 50 websites को जो है वो outreach करते हो और उसमें से 15 websites को जो है वो response आजाता है तो आपको पता होगा कि यार वो जो 15 websites हैं ठीक है उनके mattresses कितने है उनकी authority कितनी है ठीक है because 90% of the time जो है वो आप लोगों से कुछ ना कुछ पैसे जो है वो चार्ज करेंगे sometimes ऐसा होता है कि 20 डॉलर चार्ज करते ह है sometimes $30, $50, $100 वो depend कर रहा होता है कि जो अगली website है उसकी authority कितनी है जितना जाधा उसका DA होगा उतने जाधा उसके charges होंगे let's suppose अब DA 30 है is almost तो इसकी हम लगा लेते हैं कि 25 डॉलर ठीक है 25 डॉलर asking price है और yes इसमें sometimes ऐसा भी होता है कि जो website owner है वो आपसे बहुत जाधा पैसे मांगते है $100, $100 उसकी भी जो है वो मैं एकली वीडियो में चलके strategy बताऊंगा जो link insertion की हमने बात की थी अपनी पहली वीडियो के अंदर कि हमने उस technique को कैसे use करना है ठीक है और कभी भी हम लोगों ने जो है वो $100, $150, $200 के back links नहीं लेने है ठीक है it's not worth it तो हम लोगों की जो range है वो $10 से लेके $50 के बीच होगी ठीक है इस price range के दिरम्यान जो है वहाँ आप में back links लेंगे depend कर रहा होगा कि उस website की authority कितनी है ठीक है तो इस तरीके से आपने जो हो यहाँ पर list सारी बना लेनी है तो इसी तरह सेम जब आप जो है वो is right for us के page पर आप देखोगे तो इसमें आपको और भी मजीद बहुत सी website जो मिल रही है ठीक है इसमें जितनी da25 plus है वो आपने उठा के उस list में दाल दे लेनी है और उसका जो हो सारी details जो हो fill out कर देनी है ठीक है और इसी तरीके से यह बाकी जो है क्या नाम है search operators है हमारे पास इनको भी आप use कर सकते हो इनक इनको इनके जरिये जो हो मजीद website जो हो आपको मिल जाएंगी let me show you अब यहाँ पे हम keyword लिखते है different पहले हमने लिखा था vacuum अब यहाँ पे हम लिखते हैं carpet cleaning या floor cleaning ठीक है अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको मजीद जो है वो home improvement right for us design 28 सेम इसी तरीके से आपको जो ह जो हो मजीद website जो हो यहाँ से मिलना शुरू हो जाएंगी ठीक है तो this is one of the strategy जो के guest posting के अंदर use होती है अब यहाँ पे भी same इसी तरह है कि उसने जो है वो आपको improving guidelines दीवी है कि जो आपने article लिखना है वो 1000 words का होना चाहिए infographic है 700 minimum sponsored guest post है ठीक है और example जो है दीवी है कि इसने यहाँ पर इमेल दिया वह तो submit email us at टीक है यह जो है आप उठाके अपने पास excel sheet के अंदर डख लोगे फिर जब आप outreaching करोगे ना तो आपको जो है वो इसी email पर जो है वो contact करना होगा got it तो इस तरीके से जो है वो आप अपनी पूरी जो है वो अपनी list जो है वो ब अब next video में हम लोग बात करेंगे कि आप लोग ने इनको reach out कैसे करना है और किस तरीके से जो conversation होती है मैं आपके साथ पूरा जो है वो एक जो मैंने अपने client के लिए जो है वो conversation की वी है outreaching की वी है तो वो में सारी screenshot जो है वो आपके साथ पूरी chat जो हो आपके साथ शेयर कर होंगा तो ओके आज की वीडियो के लिए इतना ही इंशाला जो है next video में आपसे फिर मुलाकात होगी तब तर के लिए खुदा हाफिज